हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अकरम शेख और आप लोग देख रहे हैं HONEST Tutorial. फ्रेंड्स, आज हम लोग Accountancy का जो चैप्टर है Journal, उसकी एक जो Expense और Revenue जो होता है, यानी कि नॉमिनल अकाउंट के अंदर जो हमारा आता है debit all expense and loss and credit और Income एंड गेन, तो जो Revenue और Income, Revenue और Income और जो गेन वो सब Income में आएगा, और जो लॉस होता है, जो Expense होता है, उसके रिलेटेड हम लोग Journal entries यहाँ पे हम लोग देखेंगे। तो आपके सामने जो स्क्रीन के ऊपर जो यहाँ पे ट्रांजेक्शन्स दिए हुए अगस्त मंथ के 2014 के 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ट्रांजेक्शन है, इसको आप लोग फटाफट अपनी नोटबुक के अंदर पहले नोट डाउन करें, क्योंकि मैं एक एक ट्रांजेक्शन को समझाने के लिए पेज को स्क्रॉल करूंगा तो फिर ये ट्रांजेक्शन आपके सामने नहीं होंगे। तो वीडियो को आप लोग यहाँ पे पॉज कीजिए और फटाफट ये ट्रांजेक्शन्स को नोट डाउन कीजिए। उसके बाद फिर मैं आपको समझाता हूँ कि इसकी Journal entries किस तरह से की जाएगी। तो शायद आप लोगों ने ये सब नोट डाउन कर लिया होगा। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले क्वेश्चन है आपके सामने, मैं यहाँ पे रीड कर रहा हूँ। Record the following transaction in the journal of Arun Parekh. यानी अरुण पारेख का एक बिजनेस है और उसकी Journal बुक के अंदर हमें सारी रिकॉर्ड करना है सारे ट्रांजेक्शन्स को। यहाँ पे आप लोग देखिए 2014 ईयर दिया हुआ है सबसे पहले, फिर अगस्त और फिर अगस्त मंथ की सब डेट दी हुई सीक्वेंस के अंदर, यानी हमको एक ही महीने के सारे ट्रांजेक्शन यहाँ पे दिए हुए, तो हमको उसको मेंशन करना है अपनी Journal बुक के अंदर। तो शुरू करते हैं हम लोग यहाँ पे उसकी Journal बुक। यहाँ पे देखिए आप लोग सामने है स्क्रीन पे journal entry of Shri Arun Parekh, यानी Journal entry हम लोग बना रहे हैं किसकी, श्री अरुण पारेख की हम लोग यहाँ पे बना रहे हैं। सबसे पहले आप इसका फॉर्मेट जो है उसको ड्रॉ कीजिए, date, particular, ledger folio, debit and credit column, बराबर है। अब आपका जो सबसे पहला जो ट्रांजेक्शन है जो आप लोग आपकी नोटबुक में देखिए क्या है, for business books of account purchase rupees six hundred and fifty. Business के लिए एक बुक खरीदी है, बिजनेस के अकाउंट्स को रिकॉर्ड करने के लिए सिक्स हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ की हमने एक बुक खरीदी थी। ये क्या हो गया हमारा स्टेशनरी Expense हो गया। क्या हो गया फ्रेंड्स, स्टेशनरी Expense. तो Expense हमेशा कहाँ पे आएगा, हमेशा याद रखिएगा Expense हमेशा डेबिट में आता है, लॉस हुआ तो लॉस भी हमेशा डेबिट में आता है। अगर हमें कोई Income होती है, कोई भी प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट हमेशा, Income हमेशा हमारे लिए क्रेडिट में आता है। अब जब हम Expense करेंगे तो Expense में दो चीज होगी, या तो Expense कर दिया हमने तो या तो हम उसको कैश में पेमेंट कर देंगे या बैंक से, बैंक से पेमेंट करेंगे। तो ये दोनों कंडीशन के अंदर रियल अकाउंट के नियम के मुताबिक आप लोग देखिए कैश जाएगा या तो बैंक से बैलेंस हमारी कम होगी तो ये क्रेडिट ट्रांजेक्शन, क्रेडिट में हमारा क्या आएगा, कैश और बैंक। तो Expense जब भी होगा तो Expense हमेशा डेबिट में आएगा और क्रेडिट में हमारे साथ हमेशा क्या आएगा, कैश या बैंक आएगा। और अगर हमने Expense किया है और उसका अगर पेमेंट हमने नहीं किया है, उसको पेमेंट करना बाकी है, तो जिस व्यक्ति को हमें पेमेंट करना बाकी है उस व्यक्ति का नाम क्रेडिट में आ जाएगा। तो Expense हमेशा डेबिट में होगा, क्रेडिट में आइदर कैश और बैंक या तो फिर किसी पार्टी का नाम आ जाएगा अगर बाकी में है तो। और इसी तरह से आप लोग देखिए अगर Income होती है हमें तो Income हमेशा क्रेडिट में आएगी, यानी जो Income जिस, जिस, अ, पर्टिकुलर जो उसका नाम जो होगा Income का, कमीशन है, बोनस है, या फिर हमको कोई, अ, इंटरेस्ट रिसीव हुआ, तो वो सब चीज़ का नाम हम लोग कहाँ पे लिखेंगे, जो आएगा उसको हम लोग क्रेडिट में लिखेंगे। अब जब हमें Income होगी तो हमें क्या होगा, या तो बैंक बैलेंस हमारी बढ़ेगी, या तो कैश हमको आएगा, या फिर हमें किसी के पास से पैसा उस चीज़ का लेना बाकी होगा। तो जब कैश आएगा तो रियल अकाउंट के मुताबिक डेबिट में क्या, डेबिट व्हाट कम्स इन, तो डेबिट में अगर जब भी Income की बात आएगी तो डेबिट में हमेशा कैश या बैंक अकाउंट आपका डेबिट में आएगा। और या फिर अगर किसी के पास Income जनरेट हो चुकी है लेकिन उसका पैसा अभी तक आया नहीं है, तो जो पैसा आना बाकी है उस व्यक्ति का नाम हम लोग डेबिट में लिखेंगे, उसको हम लोग डेटर की तरह हम लोग इसको ट्रीट कर सकते हैं। तो डेबिट में क्या आएगा, जब भी Income होगी तब कैश या बैंक या तो फिर किसी पार्टी का नाम जिससे पैसा लेना बाकी है। और क्रेडिट में हमेशा वहां पे जिस, जिस प्रकार की हमें Income आई वो Income का नाम हम लोग क्रेडिट में लिखेंगे। तो समझ में आ गया होगा, डेबिट के अंदर Expense हुआ तो डेबिट, डेबिट में Expense, और अगर Income हुई तो Income क्रेडिट में आएगी। तो सबसे पहला ट्रांजेक्शन जो है वो क्या है, for business book of account purchase rupees six hundred and fifty, छह सौ पचास की एक हमने बुक खरीदी है बिजनेस का अकाउंट लिखने के लिए। तो जो बुक खरीदी वो बिजनेस उस चीज का बुक का तो मुझे ट्रेडिंग नहीं करना है, तो वो मेरे लिए गुड्स नहीं है, वो क्या हो गया मेरे लिए स्टेशनरी है। तो स्टेशनरी का जो Expense किया तो stationery account, stationery expense account debit हो गया। डेबिट की जो लिखा उसी लाइन में डेबिट कॉलम में मैंने लिख दिया सिक्स हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज, और फिर थोड़ी जगह छोड़ के टू से स्टार्ट करते हुए कैश अकाउंट, क्योंकि यहाँ पे हमने कुछ ऐसा मेंशन नहीं किया है तो इसको हम लोग समझ सकते हैं कि ये कैश ट्रांजेक्शन है। तो टू कैश अकाउंट, फिर कैश अकाउंट लिख लिया। उसके बाद फिर हमें क्रेडिट वर्ड या सी आर कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब टू लिख दिया तो समझ में आ जाएगा कि ये क्रेडिट इफेक्ट है इसका। तो टू कैश अकाउंट लिख के उसी लाइन के अंदर क्रेडिट कॉलम में हमने लिख दिया सिक्स फिफ्टी, और फिर यहाँ पे उसका नरेशन मेंशन कर दिया, being stationery of rupees six hundred and fifty is purchase, यानी छह सौ पचास रुपए की हमने स्टेशनरी परचेज कर ली है। नाउ अगस्त के दो तारीख को आप लोग देखिए क्या है आपके सामने transaction, wages of rupees two hundred and carriage of rupees one hundred is paid in cash, यानी दो सौ रुपए का वेजेस और सौ रुपए के कैरेज हमने पे कर दिए। तो वेजेस हमारे लिए Expense पे कर दिया और कैरेज वो भी हमने पे कर दिया, दोनों चीज हमने पे कर दी थी। ये दोनों क्या हो गया हमारे लिए, वेजेस जो होता है, जो हमारे जो लेबर होते हैं, जो मजदूर जो काम करते हैं, उसको हम डेली बेस के ऊपर जो पैसा देते हैं उसको बोलते हैं वेजेस। और कैरेज यानी भाड़ा, कोई अगर सामान अगर हमने मंगवाया तो उसका जो हमने कैरेज यानी कि उसका कोई अगर भाड़ा हमने दिया उसको बोलते हैं कैरेज। तो ये दोनों चीज हमारे लिए बिजनेस के लिए क्या हो गई, Expense हो गई, हमने उसका पेमेंट किया इसलिए, बराबर। तो यहाँ पे वेजेस अकाउंट डेबिट, डेबिट की यहाँ पे क्या लिखेंगे डीआर, उसी लाइन के अंदर वेजेस की अमाउंट कितनी थी टू हंड्रेड, तो टू हंड्रेड हमने डेबिट कॉलम में लिखी। और फिर कैरेज, ये भी Expense था उसी दिन का है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे इसको कंबाइन एंट्री कर दी है। तो कैरेज अकाउंट डेबिट हंड्रेड रुपीज, क्योंकि दोनों का नेचर भी एक ही प्रकार का था, दोनों Expense ही थे और एक ही तारीख को है और दोनों को कैश में पेमेंट किया है, तो यहाँ पे हम लोग इसको कंबाइन एंट्री कर सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा है wages account debit two hundred, carriages, carriage account debit one hundred rupees, और फिर थोड़ी जगह छोड़ के फिर टू से स्टार्ट करते हुए कैश अकाउंट, क्योंकि यहाँ पेमेंट कर दिया है तो कैश हमारा गया बिजनेस है, तो टू कैश अकाउंट, कोई क्रेडिट या सीआर वर्ड पीछे नहीं लगाएंगे, सीधा क्रेडिट कॉलम के अंदर जाके ये दोनों का टोटल अमाउंट कितना हुआ two hundred plus one hundred थ्री हंड्रेड। तो ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ हम लोग लिखेंगे क्रेडिट कॉलम में और यहाँ पे फिर आप लोग नरेशन में मेंशन करेंगे being wages of rupees two hundred and carriage of rupees one hundred are paid in cash, बराबर है। अब आपका थर्ड जो ट्रांजेक्शन जो है आठ तारीख का आप लोग दिया है, कमीशन रिसीव्ड रुपीज़ एट हंड्रेड, आठ सौ रुपये का कमीशन आपको रिसीव हुआ है। तो यहाँ पे कमीशन मिला आपको और रिसीव हो चुका है, तो ये कैश में आपको आ चुका है और कमीशन मिला है तो ये आपके लिए क्या बन गई, Income हो गई। तो ये ट्रांजेक्शन किससे रिलेटेड है, Income से रिलेटेड है, यानी कि नॉमिनल अकाउंट का जो क्रेडिट इफेक्ट है, क्रेडिट और Income एंड गेन, बराबर। तो अब यहाँ पे कमीशन आपको रिसीव हो चुका था, रिसीव हो चुका तो अब यहाँ पे चेक का चेक के बारे में नहीं बताया गया है, तो बैंक नहीं लिखेंगे हम लोग, क्या लिखेंगे, कैश अकाउंट लिखेंगे। तो कैश अकाउंट डेबिट और डेबिट कॉलम में हम लोग लिखेंगे एट हंड्रेड रुपीज़, फिर थोड़ा स्पेस छोड़ेंगे, फिर टू और टू के बाद फिर हम लोग लिखेंगे किस चीज़ का पैसा आया हमको, तो कमीशन मिला, तो कमीशन जो Income हुई है वो Income का नाम लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे टू कमीशन अकाउंट, फिर क्रेडिट या सी आर वर्ड नहीं लिखेंगे, उसी लाइन के अंदर क्रेडिट कॉलम में जाके एट हंड्रेड रुपीज़ लिखेंगे और उसका नरेशन मेंशन करेंगे being commission rupees eight hundred received rupees eight hundred, आठ सौ रुपये का कमीशन हमें रिसीव हुआ है। फिर उसके बाद जो दस तारीख का ट्रांजेक्शन है वो देखिए क्या है, दस तारीख को है paid rupees two thousand five hundred for painting work of shop, यानी जो दुकान जो है उसको कलर कलर करने का काम जो किया उसका हमने पेमेंट किया है, बराबर है। तो ये हमने क्या किया, पेंटिंग जो वर्क करा है वो हमने क्या किया, दो हमारा जो शॉप जो थी हमारी उसको हमने मेंटेनेंस करवाया हमने, बराबर। अगर कोई रिपेयरिंग करवाते हैं काम तो उसको बोलते हैं रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस Expense बोलते हैं। तो यहाँ पे हमने पेंटिंग करवाया तो इसीलिए यहाँ पे लिखा है हमने मेंटेनेंस Expense या तो मेंटेनेंस अकाउंट लिख दिया, मेंटेनेंस अकाउंट डेबिट, क्योंकि हमारा खर्चा हुआ ना, हमने उसका पेमेंट कर दिया है, तो maintenance account debit, debit column में डाल दिया हमने टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़, फिर स्पेस छोड़ा क्रेडिट ट्रांजेक्शन के लिए हमेशा आगे थोड़ा स्पेस छोड़ना है, फिर टू वर्ड से उसको स्टार्ट करेंगे। अब पेमेंट कर दिया कैश में तो कैश अकाउंट, फिर पीछे क्रेडिट या सीआर नहीं लिखेंगे, क्रेडिट इफेक्ट में टू वर्ड से स्टार्ट करना काफ़ी है, और डायरेक्ट उसी लाइन के अंदर क्रेडिट कॉलम में टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड लिखेंगे और यहाँ पे उसका नरेशन मेंशन करेंगे being rupees two thousand five hundred paid for painting work of shop, यानी कि जो दुकान जो थी उसका जो कलर काम करवाया उसके दो हज़ार पाँच सौ रुपये हमने दिए। जो कलर काम करवाया तो वो क्या हो गया हमारे लिए मेंटेनेंस था, इसीलिए हमने यहाँ पे मेंटेनेंस अकाउंट यहाँ पे मेंशन किया था। अब उसके बाद देखिए बीस तारीख का ट्रांजेक्शन क्या है, light bill of rupees eighteen hundred paid by cheque. अब यहाँ पे वर्ड मेंशन कर दिया है पेड, यानी तो पेमेंट हो गया, और पेड बाय चेक है तो अब जब भी चेक वर्ड आएगा तो फिर हम लोग वहाँ पे कैश नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, बैंक लिखेंगे, बराबर। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल दे दिया है, इलेक्ट्रिसिटी बिल यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं बोला है पर्सनल या उसका खुद का घर का भरा है, ऐसा कुछ नहीं बोला है। इट मीन्स यहाँ पे हम लोग इसको कंसिडर करेंगे कि भाई ये जो अरुण पारेख का जो बिजनेस है वो उसने अपने बिजनेस का ही इलेक्ट्रिसिटी बिल भरा है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल भरा तो ये क्या हो गया, बिजनेस का एक Expense हो गया, तो Expense डेबिट में आएगा, इसलिए यहाँ पे लिखा है इलेक्ट्रिसिटी Expense अकाउंट डीआर यानी कि डेबिट, और वन थाउजेंड एट हंड्रेड हमने पे कर दिया है तो वो आ जाएगा हमारा डेबिट के अंदर। फिर क्रेडिट इफेक्ट के लिए थोड़ी जगह छोड़नी है, फिर पहले टू वर्ड लिखना है और उसके बाद फिर हम लोग लिखेंगे बैंक अकाउंट। क्यों बैंक अकाउंट? क्योंकि हमने इसका पेमेंट चेक से किया है, तो बैंक अकाउंट वो क्रेडिट इफेक्ट में लिखेंगे, फिर क्रेडिट और सी आर वर्ड पीछे नहीं लगेगा, सीधा क्रेडिट कॉलम में जाके 1800 यहाँ पे हम लोग लिख लेंगे और नरेशन में मेंशन करेंगे being electricity bill of rupees 1800 paid by cheque. अठारह सौ रुपये हमने इलेक्ट्रिसिटी बिल का चेक के द्वारा हमने पेमेंट कर दिया। अब 25 तारीख का ट्रांजेक्शन आप लोग देखिए क्या है, rupees 1200 paid for refreshment at inaugural function of the shop. क्या हुआ, जब दुकान का जब हम लोग ओपनिंग करते हैं तो कुछ रिफ्रेशमेंट करवाते हैं ना जो कस्टमर्स आते हैं उनके लिए, बराबर। तो यहाँ पे हमने जब दुकान का जब ओपनिंग हो रहा था उसका कुछ रिफ्रेशमेंट का हमने बारह सौ रुपये हमने पे किया है, पेड लिखा है ना वर्ड, तो हमने पे कर दिया। तो रिफ्रेशमेंट के लिए हमने जो किया उसको हम लोग किसमें लेंगे, यानी छोटा छोटे जो खर्चे हैं, बराबर है, उसको कोई स्पेशल उसका हेडिंग नहीं होगा, उसको हम लोग डाल देंगे सब कुछ सन्ड्री Expense में। किसे डालेंगे, सन्ड्री Expense, यानी कि अलग अलग प्रकार के छोटे मोटे एक्सपेंसेस में हम लोग डाल देते हैं। तो सन्ड्री Expense अकाउंट, ये भी खर्चा हो ना, रिफ्रेशमेंट के लिए हमने जो पैसा दिया तो वो हमको बिजनेस में खर्चा ही हुआ है, क्योंकि बिजनेस को ओपनिंग करने के लिए हमने इसको खर्चा किया है, ये मेरा पर्सनल तो था नहीं अरुण का, बराबर है। तो इसीलिए ये क्या बिजनेस का था, तो बिजनेस को Expense में हमने लिया, तो यहाँ पे लिखा sundry expense account debit rupees twelve hundred. फिर क्रेडिट इफेक्ट के लिए पेमेंट हो चुका है, इसीलिए क्रेडिट में आएगा हमारा कैश, तो आगे थोड़ा स्पेस छोड़ेंगे, फिर टू वर्ड, और टू वर्ड के बाद हम लोग लिखेंगे कौन सा अकाउंट आएगा, yes cash account, cash account, फिर पीछे क्रेडिट या तो फिर सी आर वर्ड नहीं आएगा, उसी लाइन के अंदर क्रेडिट कॉलम में रुपीज ट्वेल्व हंड्रेड लिख के यहाँ पे हम लोग नरेशन मेंशन करेंगे, इन इनटू यहाँ पे जो ब्रैकेट है उसके अंदर हम लोग मेंशन करेंगे being rupees twelve hundred paid for refreshment at inaugural function of the shop, यानी कि शॉप जब हम स्टार्ट करते हैं उसका जो इनॉग्रेशन करना था, उसका जो बोलते हैं ना उद्घाटन, तो उसका इनॉग्रेशन करते वक्त जो खर्चा हुआ वो हमने यहाँ पे सन्ड्री Expense में इसको मेंशन किया। अब आप लोग देखिए तीस तारीख का आपका क्या है, आपका transaction, a cheque of rupees nine hundred received for brokerage, brokerage यानी कि दलाली। अब आपको रिसीव हुआ है, चेक रिसीव हुआ है, मीन्स कि आपको कुछ Income हुई, चेक तभी रिसीव होगा ना हमको, अगर किसी चीज़ का पेमेंट आ रहा है तो यहाँ पे हमने कोई चीज़ बेची नहीं है, यहाँ पे हमको ब्रोकरेज मिली है, किसी चीज़ की दलाली मिली है। तो जब ब्रोकरेज आया तो हमको Income हुई, अब Income हुई तो चेक आया हमारे पास, तो चेक हम बैंक में डिपॉजिट करेंगे तो बैंक का बैलेंस हमारा बढ़ेगा। तो रियल अकाउंट का आप लोग रूल देखिए क्या, डेबिट व्हाट कम्स इन, तो चेक आया तो बैंक अकाउंट हमारा बढ़ा, तो इसलिए यहाँ पे हम लोग लिखेंगे बैंक अकाउंट डेबिट, डेबिट को किससे लिखेंगे डी आर, और उसी के लाइन के अंदर डेबिट कॉलम में नौ सौ रुपये का चेक आया था तो नाइन हंड्रेड रुपीज़ लिखेंगे। और फिर क्रेडिट इफेक्ट के लिए अब हमें ये जो चेक मिला वो किस चीज़ के लिए मिला है, जो Income हुई हमको वो Income का नाम क्या है, ब्रोकरेज। क्या है, ब्रोकरेज यानी कि दलाली। तो जो क्रेडिट इफेक्ट है उसमें पहले आगे स्पेस छोड़ा, फिर सबसे पहले टू लिखेंगे, फिर जो हमारे Income का जो प्रकार था वो लिखेंगे। तो यहाँ पे हमें मिला है ब्रोकरेज, तो यहाँ पे हम लोग मेंशन करेंगे ब्रोकरेज अकाउंट, और उसी लाइन के अंदर क्रेडिट इफेक्ट क्रेडिट कॉलम के अंदर नाइन हंड्रेड रुपीज लिखेंगे, और फिर नरेशन को हम लोग मेंशन करेंगे being a cheque of rupees nine hundred received for brokerage. Brokerage के नौ सौ रुपये का हमें चेक मिला है। और आपके सामने लास्ट ट्रांजेक्शन है, a currency note of rupees fifty eaten by goat. बकरी जो होती है ना, बकरी, उसने पचास रुपए की करेंसी नोट खा ली, तो ये पचास रुपए का हमको नुकसान तो हुआ ना फ्रेंड्स, बराबर। अब इस तरह के नुकसान जो है, यह सब जो खर्चा हो गया, यानी कि हमको एक नुकसान तो हुआ ही है, तो हम इसको मेंशन कहाँ पे करेंगे, सन्ड्री Expense के अंदर, क्योंकि ये हमारा पैसा गया, पचास रुपये हमारे चले गए बिजनेस में से, बराबर है। तो यहाँ पे हम लोग मेंशन करेंगे डेबिट के अंदर sundry expense account debit rupees fifty, और फिर उसके नीचे थोड़ा स्पेस छोड़ेंगे क्रेडिट इफेक्ट के लिए, क्योंकि बिजनेस में से पचास रुपये गए, एक पचास रुपये की करेंसी नोट गई है तो ऑब्वियस है कैश गया, कैश गया तो क्रेडिट इफेक्ट में आएगा कैश। तो आप लोग थोड़ा स्पेस छोड़िए, फिर टू लिखिए और टू के बाद आप लोग लिखेंगे कैश अकाउंट। कैश अकाउंट लिख लेने के बाद क्रेडिट इफेक्ट के अंदर सी आर या क्रेडिट नहीं लिखना है और सीधा उसी लाइन के अंदर क्रेडिट वाली कॉलम में आप लोग फिफ्टी रुपीज़ लिखेंगे और फिर उसका आप लोग नरेशन मेंशन करेंगे being a currency note of rupees fifty eaten by goat. जो आपका ट्रांजेक्शन में लिखा था वो आपको नरेशन में मेंशन करना है। फिर आप डेबिट कॉलम और क्रेडिट कॉलम का टोटल आप लोग लगाएंगे। जब टोटल लगाएंगे तो ऊपर एक लाइन और टोटल के नीचे आप लोग देख सकते हैं दो लाइन बनाई है, तो ऐसी दो लाइन बनानी है और इसी तरह से आपका ये अकाउंट यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि ये जो Expense और Revenue के रिलेटेड जो एंट्रीज थी वो आप लोगों को यहाँ पे समझ में आई होगी। इसी वीडियो के अंदर हम लोग एक और चीज़ को यहाँ पे हम लोग कवर करते हैं, जो है हमारा bad debts and bad debt recovered. Bad debt यानी कि हमने किसी को अगर बाकी में माल दिया है और वो पैसा अब हमें नहीं आने वाला है, सर्टन अमाउंट हमें उसमें से नहीं आने वाली है, तो वो हमारे लिए बिजनेस के लिए क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, लॉस हो जाता है। इसीलिए मैं इस वीडियो में इसको इसीलिए कवर कर रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो हमारा Income और Expense के रिलेटेड है, तो इसीलिए ये टॉपिक को भी मैं यहाँ पे कवर कर लेता हूँ साथ में। Bad debts जो होता है वो अगर हमने क्रेडिट पे अगर किसी को सेल्स किया है और जो हमारा डेटर जो है वो हमको पेमेंट पूरा नहीं दे रहा है, उसमें से कुछ कम दे रहा है, या फिर हमको वो पैसा आने ही नहीं वाला है अब कभी भी, तो उसको बोलते हैं हम लोग Bad debts. और Bad debt recovered यानी क्या होगा कि जो हमने एक बार समझ लिया कि अब ये पैसा कभी आने नहीं वाला है और हमने हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट के अंदर हमने उसको रिकॉर्ड कर दिया कि भाई पाँच सौ रुपये कभी भी नहीं आने वाले, उसको हमने अपना नुकसान में हमने दिखा दिया एज अ Bad debt. और बाद में फिर दूसरे साल या उसके बाद के साल अगर उसमें से कुछ पैसा आ जाता है तो वो हमारे लिए क्या हो जाएगी, Income हो जाएगी, क्योंकि हमने एक बार उसको अपना नुकसान दिखा दिया और वो नुकसान जो दिखा दिया था उसके कहीं टाइम के बाद हमको वो पैसा मिला है तो अब वो हमारे लिए Income हो जाएगी, तो उसको बोलते हैं Bad debt recovered. तो जो Bad debts होगा वो क्या होगा फ्रेंड्स, हमेशा हमारे लिए लॉस है तो उसको हम एज ए Expense, यानी कि हमेशा Bad Debt को हम लोग कहाँ पे दिखाएंगे, हम लोग हमेशा हमेशा इसको डेबिट में दिखाएंगे। और Bad Debt recovered जो होगा, तो जो रिकवर जो पैसा हमको आ गया तो वो हम लोग Income होगी, तो इसको हम लोग क्रेडिट में दिखाएंगे। इसके रिलेटेड भी एक इलस्ट्रेशन है, हम लोग यहाँ पे स्क्रीन को स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप लोग देख लीजिए और इसको भी रिकॉर्ड कर लीजिए, आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। Record the following transaction in the journals of the Prerna. Prerna की Journal बुक बनानी है और उसके अंदर ये ट्रांजेक्शन दिए उसको हमें रिकवर रिकॉर्ड करना है। तो सबसे पहले आप लोग देखिए क्या है, विशाल इज डिक्लेयर्ड इंसॉल्वेंट। ये बुक्स किसकी है, पहले ये ट्रांजेक्शन जो है आपके, आपके सामने उसको आप लोग पहले रिकॉर्ड कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। मैं थोड़ा स्क्रीन को स्क्रॉल कर रहा हूँ इसलिए, तो आप लोगों ने लिख लिया होगा सारे ट्रांजेक्शन। तो सबसे पहला क्या है ट्रांजेक्शन आपका 2014 मार्च का पहली तारीख का आपका जो ट्रांजेक्शन हुआ, Vishal is declared insolvent, thus amount due to him rupees 2000 can not be recovered. तो पहले Journal entry लिखने के पहले सबसे ऊपर हेडिंग, ये कंपलसरी है, journal entry of Shri Prerna. Prerna की जो बुक है Journal entry की, उसमें हम लोग लिख रहे हैं, उसकी जो फॉर्मेट है date, particular, ledger folio number, debit and credit, ये कॉलम्स हमने ड्रॉ कर ली। अब हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले 2014 ईयर पहले ट्रांजैक्शन में लिखना जरूरी है, उसके बाद मंथ भी लिखना जरूरी है। फिर जब जब मंथ चेंज होगा तब तब हम लोग यहाँ पे मंथ चेंज करेंगे, अदरवाइज सिर्फ डेट का, डेट का नंबर ही हम लोग यहाँ पे डालेंगे। तो सबसे पहला जो ट्रांजेक्शन था उसमें यह बताया गया था कि भाई विशाल जो है वो इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हो गया है और उसके पास हम लोग 2000 रुपये मांग रहे थे, अब वो कभी भी रिकवर नहीं होने के वो आने वाले नहीं है। तो इसका हम लोग Journal entry किस तरह से इसका मेंशन करेंगे, ये पैसे हमको कभी भी आने नहीं वाले, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं Bad Debt। Bad Debt का मतलब होता है कि अगर सिंपल भाषा में बोले अगर बराबर, तो क्या होता है धुम्बा, यानी कि वो पैसा कभी भी हमको आने वाला नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे Bad Debts अकाउंट और फिर पीछे लिखेंगे डी आर डेबिट का, और फिर जो अमाउंट है डेबिट की टू थाउजेंड रुपीज़ जो कभी भी नहीं आने वाली वो हम लोग दिखाएंगे डेबिट में। Bad Debt क्यों हम लोग डेबिट में दिखा रहे हैं, क्योंकि ये हमारे लिए बिजनेस के लिए लॉस है, ये हमको पैसा वापस आने वाला नहीं है। तो नॉमिनल अकाउंट के तहत में आप लोग देखिए डेबिट और Expense एंड लॉस, तो उस नियम के मुताबिक Bad Debts को हम लोग दिखाएंगे डेबिट के अंदर। अब ये दो हज़ार रुपये हमें किसके पास से नहीं आने वाले, तो विशाल के पास से नहीं आने वाले। तो बिजनेस के थ्रू विशाल ने कुछ ना कुछ फायदा तो लिया होगा ना। तो आप लोग देखिए पर्सनल अकाउंट का क्या है, debit the receiver credit the giver. तो यहाँ पे हम उसके पास से पैसा मांग रहे हैं, अभी वो पैसा दे नहीं रहा है, बराबर है। तो ये दो सौ रुपये हमें किसके पास से मांग रहे हैं यहाँ पे, और वो कौन नहीं दे रहा है हमको, विशाल हम लोग को यहाँ पे पैसा नहीं दे रहा है, हालांकि उसे हमें पैसा देना चाहिए था। तो इसीलिए ये कंडीशन के मुताबिक विशाल का नाम आ रहा है क्रेडिट के अंदर, तो पहले थोड़ा स्पेस छोड़ेंगे, फिर टू से स्टार्ट करते हुए लिखेंगे विशाल अकाउंट। ये Bad डेट यानी कि ये हमको पैसा किसके पास से नहीं मिला है, विशाल के पास से नहीं मिला है। तो यहाँ पे हम लोग फिर क्रेडिट कॉलम में टू थाउजेंड रुपीज़ लिखेंगे और यहाँ पे मेंशन करेंगे हम लोग यहाँ पे अपना ट्रांजेक्शन के अंदर नरेशन में being being since Vishal declared insolvent, यानी कि विशाल इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हो चुका है, उसके पास पैसा देने के लिए कुछ बचा नहीं है। Rupees two thousand was due from him as are return off. Return off यानी कि अब हमने उसको जाने दिया, माफ़ कर दिया कि अब ये पैसा आपका हमको आने वाला नहीं है और हमने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में से आपका ये पूरा नुकसान में दिखा दिया। फिर पाँच तारीख का आपका ट्रांजेक्शन देखिए क्या है, rupees three thousand was due from Param, पाँच, पाँच हज़ार, तीन हज़ार रुपये हमें परम के पास से हमें लेने थे, बट ही बिकम इंसॉल्वेंट, अब वो इंसॉल्वेंट हो गया and only one thousand eight hundred are recovered, सिर्फ उसके पास से हमें अठारह सौ रुपये ही हमको मिल रहे हैं। अब balance amount is return off, और बाकी के पैसे अब हमें उसको क्या करना है, माफ़ करने पड़ेंगे क्योंकि अब उसके पास पैसे देने के लिए कुछ है नहीं। तो ये जो तीन हज़ार हम मांगते थे उसमें से वो हमें सिर्फ अठारह सौ रुपये दे रहा है, तो अठारह सौ तो पहले बिजनेस में आ रहे हैं, तो पहले कैश में हम लोग दिखा देंगे, कैश इफेक्ट डेबिट इफेक्ट में कैश में cash account debit one thousand and eight hundred rupees debit column में, क्योंकि अठारह सौ तो आ गए लेकिन अभी भी हमने और बारह सौ रुपये हमें नहीं आ रहे, तो बारह सौ रुपये हमारे लिए क्या हो गया, Bad डेट्स हो गया। तो Bad डेट डेबिट में हमेशा आएगा, bad debts account debit one thousand and two hundred, ये बारह सौ रुपये जो अब कभी भी नहीं आने वाले और हमने इसको राइट ऑफ कर दिया है, यानी अब हमने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में इसको लॉस में दिखा दिया है, अब ये हमको लॉस हो चुका है ये। और यहाँ पे फिर क्रेडिट ट्रांजेक्शन के अंदर हम लोग लिखेंगे, शुरुआत करेंगे, थोड़ी स्पेस छोड़ेंगे, फिर टू वर्ड लिख के फिर परम अकाउंट, और फिर वो टोटल अमाउंट कितनी थी परम के पास हम मांग रहे थे वो थी थ्री थाउजेंड रुपीज़। तो यहाँ पे क्रेडिट कॉलम के अंदर हम लोग दिखाएंगे थ्री थाउजेंड, ये दोनों का टोटल देखिए अठारह सौ जो कैश आ चुका है और बारह सौ रुपये जो हमें नहीं आने वाले, तो बारह सौ रुपये हमने यहाँ पे Bad डेट में दिखा, टोटल अमाउंट हो गया थ्री थाउजेंड। और यहाँ पे हम लोग मेंशन करेंगे narration, being rupees three thousand was due from Param, he become insolvent, only eighteen hundred are recovered from him and balance amount is write off, return off. ये पूरा हम लोग यहाँ पे मेंशन करेंगे। और तीसरा जो ट्रांजेक्शन है वो है rupees fifteen hundred previously return off as bad debt of Rohan are received, यानी पहले रोहन जो था उसके पास हम लोग कुछ पैसे मांग रहे थे और उसके पंद्रह सौ रुपये हमने उसके माफ़ कर दिए थे, हमने अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट के अंदर उसको एज अ Bad डेट हमने उसको दिखा दिया था, नुकसान में हमने उसको दिखा दिया था, लेकिन अब उसने हमको पंद्रह सौ रुपये जो मांग रहे थे वो उसने हमको पेमेंट कर दिया है। तो पेमेंट कर दिया तो कैश हमारे बिजनेस में आ गया, तो इसीलिए यहाँ पे लिखेंगे हम लोग कैश अकाउंट डेबिट और वहाँ पे पंद्रह सौ रुपये डेबिट कॉलम में। और फिर ये पैसा कौन सा है आया हमको परम के पास से आया, लेकिन अब हम परम का नाम मेंशन नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि वो हम ऑलरेडी दिखा चुके थे कि ये परम के, परम को हमने पैसा दिया था मांग रहे थे और वो नुकसान हो चुका था परम का, तो हमने Bad Debt हमने बता दिया था। तो ये Bad Debt जो बताया था उसका हमको रिकवर हो रहा है, Bad Debt रिटर्न हो रहा है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे क्रेडिट के अंदर, थोड़ा स्पेस छोड़ के टू वर्ड के साथ स्टार्ट करेंगे और लिखेंगे Bad Debts रिटर्न अकाउंट, पीछे क्रेडिट या सी आर वर्ड नहीं आएगा, सीधा उसी कॉलम के अंदर हम लोग लिखेंगे 1500। अब ये फ्रेंड्स Bad Debt रिटर्न जो है वो हमारे लिए क्या हो गई, Income हो गई, इसीलिए यहाँ पे Bad Debt रिटर्न को हमने क्रेडिट में लिखा है। और यहाँ पे देखिए आप लोग कैश में हम लोग डेबिट में लिखा है क्योंकि हमको कैश आया है। और फिर यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे नरेशन के अंदर, being rupees 1500 were previously written off are record. 1500 रुपये जो हमने पहले राइट ऑफ कर दिया था यानी माफ कर दिए थे, हमने नुकसान में दिखा दिया था, वो अब हमें रिकवर हुआ है, वापस आ गया हमको, इसीलिए हमारे लिए Income हो गई है। तो इसको हमने यहाँ पे मेंशन किया क्रेडिट में Bad Debt रिटर्न। और फिर ये तीनों ट्रांजेक्शन का टोटल आप लोग देखिए कितना, 6500, दोनों साइड इक्वल आएगा। टोटल मारते वक्त ऊपर एक लाइन और नीचे दो लाइन, यहाँ पे आपका ट्रांजेक्शन तीनों तीन यहाँ पे खत्म हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो ये वीडियो के अंदर हम लोग ने देखा कि Income यानी कि Revenue और Expense और लॉस एंट्री हम लोग किस तरह से करते हैं, Bad Debt और Bad Debt रिकवर या तो Bad Debt रिटर्न की हम लोग एंट्रीज किस तरह से करते हैं वो हमने देख लिया है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप लोगों की सारी एंट्रीज समझ में आई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट है आपका तो आप लोग मुझे कमेंट के जरिए आपके क्वेश्चन पूछिए, और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आपके फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो की लिंक को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट के अंदर आपके रिव्यूज़ भी मुझे लिख के भेजिएगा। ओके फ्रेंड्स, और भी अपडेट्स के लिए आप लोग मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। Okay friends, bye bye, take care.